Hello everyone, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे apiculture में Honey bee के बारे में। एंड अगर आपको प्रॉन कल्चर या फिर पिसीकल्चर के बारे में स्टडी करना हो तो आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप इजीली इन टॉपिक्स बारे में डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। एंड हमें apiculture को स्टडी करने से पहले हमें इसमें स्टडी करना है Honey bee के बारे में। That's mean Honey bee का introduction, मीन्स Honey bee क्या है and different varieties of honey bee found in India. And हमारे भारत में Honey bee के कितने डिफरेंट वैरायटीज़ पाए जाते हैं, हमें इनके बारे में स्टडी करना है। And social organisation of honey bee, and जो Honey bee होते हैं इनका क्या social organisation है, इनका क्या सामाजिकता का रोल है, हमें इनके बारे में स्टडी करना है। एंड लाइफ हिस्ट्री या फिर life cycle of honey bee, honey bee का क्या लाइफ साइकिल है, कैसा इनका जीवन चक्र होता है, हम इनके बारे में स्टडी करेंगे। And some special social behaviour of honey bee, and honey bee का क्या स्पेशल सोशल बिहेवियर है, हम इनके बारे में स्टडी करेंगे। And products of honey bee, that's mean honey, means honey bee से जो हनी प्राप्त होते हैं उनके बारे में स्टडी करना है। And economic importance of honey bee, that's mean honey bee से क्या इसका आर्थिक महत्व है, हमें इनके बारे में स्टडी करना है। एंड आज हम इस वीडियो में ये सभी टॉपिक्स के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। एंड अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हो तो please subscribe to my channel for latest video. Apiculture is the scientific method of rearing of honey bee. Means अगर हम मधुमक्खियों को साइंटिफिक तरीके से, वैज्ञानिक तरीके से अगर उनको रियर करते हैं, उनको हम उनकी ब्रीडिंग कराते हैं, तो उसको हम बोलते हैं apiculture. एंड हमें apiculture को इसको स्टडी करने से पहले हमें Honey bee के बारे में डिटेल में स्टडी करना है। The honey bee is a social insect live in a community और colony within hives, polymorphic and represents better grade of social organisation. That's mean honey bee एक सोशल इंसेक्ट है, मीन्स ये एक सामाजिक कीड़े हैं, मीन्स इनका भी एक समाज है जहाँ पर ये रहते हैं। एंड ये कम्युनिटी या फिर कॉलोनी बनाकर रहते हैं जिसको बोलते हैं हाइव्स। हाइव्स मीन्स छत्ता, मीन्स मधुमक्खी जिस एरिया में रहते हैं उनको बोलते हैं हाइव्स, that's means मधुमक्खी का छत्ता। एंड Honey bee polymorphic होते हैं। पॉलीमॉर्फिक मीन्स जब कोई स्पीसीज दो से अधिक रूप में पाया जाता हो, मीन्स कोई स्पीसीज दो से अधिक रूप में पाया जाए और वो अलग-अलग काम करते हो, मीन्स उसमें डिवीजन ऑफ लेबर हो, मीन्स वो डिफरेंट वर्क करेंगे, तो उसको हम बोलते हैं polymorphic. And represents better grade of social organisation. And इसमें Honey bee में बहुत अच्छे तरीके से इनका social organisation देखने को मिलता है। The yield Honey and wax as economically important components, therefore considered as economical insect and studied in detail for scientific culture. Means हमें Honey bee से हनी प्राप्त होते हैं एंड वैक्स मिलते हैं एंड इनका ये बहुत इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट होता है। मीन्स हनी का और वैक्स का बहुत ज़्यादा आर्थिक महत्व होते हैं। मीन्स इनका जो कंपोनेंट है बहुत यूजफुल होता है। इस तरीके से ये बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल इंसेक्ट हैं एंड इनको डिटेल में स्टडी करना है फॉर साइंटिफिक कल्चर, जिससे कि हम इनको साइंटिफिक कल्चर कर पाएँ, दैट्स मीन्स APICULTURE कर पाएँ। Different varieties of honey bee found in India and recommended for culture are as follows. Means हमारे भारत देश में Honey bee के बहुत सारे डिफरेंट वैरायटीज़ पाए जाते हैं जिनका प्रैक्टिस होता है, जिनसे हमें हनी प्राप्त होते हैं। First variety of honey bee that is Apis dorsata, जिसको रॉक बी या फिर सारंग भी बोलते हैं। And they are giant, common in plains and hills. Means ये बहुत बड़े साइज के होते हैं, जाइंट होते हैं एंड ये प्लेन्स और हिल्स एरिया में बहुत ज़्यादा कॉमन रूप से पाए जाते हैं। Hive is larger in size and इनका जो हाइव है डेट्स मीन्स इनका जो छत्ता है वो बहुत बड़ा होता है साइज में। And sixty thousand to one lakh members in a hive and इनके एक छत्ते में वहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड से वन लाख मेंबर्स होते हैं Honey bee के। And yield about thirty eight K G honey per comb and इनके जो एक कॉम्ब है डेट्स मीन इनका जो एक हाइव है, एक छत्ता है, उससे एक ही हनी कॉम्ब से हमें उससे थर्टी एट के जी हनी यील्ड होते हैं, प्राप्त होते हैं। And ferocious in nature, that's means ये बहुत ज़्यादा वायलेंट नेचर के होते हैं। अगर हम इनको डिस्टर्ब करेंगे तो ये आकर हमको ही परेशान करेंगे, बहुत डरावने होते हैं। And difficult to culture in artificial hives, means ये फिरोसियस होते हैं, ये वायलेंट नेचर के होते हैं, ये बहुत ज़्यादा फाइट करते हैं, मीन्स बहुत ज़्यादा आक्रमण करते हैं। ये किसी को भी अगर इनको कोई डिस्टर्ब करे तो उनको बहुत ज़्यादा काटते रहते हैं। एंड इसीलिए इसी रीजन से इनको हम आर्टिफिशियल हाइव में इनको हम कल्टीवेट या फिर इनका हम कल्चर बहुत डिफ़िकल्ट होता है, इसलिए हम Apis dorsata का कल्चर करना पसंद नहीं करते हैं। इसलिए हम दूसरे वैरायटी का यूज करते हैं जो बहुत ज़्यादा फिरोसियस ना हो, बहुत ज़्यादा सीधी टाइप की हो, जिनको हम ईजिली कल्चर कर पाएँ एंड वो हम लोग को बहुत ज़्यादा नुकसान ना पहुँचाएँ। ये था Apis dorsata के बारे में। And next variety of honey bee that is Apis florea, जिसको डार्फ बी भी बोलते हैं क्योंकि ये बहुत छोटे होते हैं। Dwarf bee also known as little bee and dwarf bee को लिटिल बी के नाम से भी जाना जाता है। स्मॉलेस्ट इन साइज एंड ये साइज में बहुत छोटे होते हैं, स्मॉल होते हैं। Build hives in bushes, that's mean झाड़ियाँ में ये अपने हाइव्स को बनाते हैं। And densely leaved small trees and small trees पर भी ये अपने हाइव्स को बनाएँगे। And stalks of crops plant and जो फसल्स होते हैं उनके जो स्टॉक्स होंगे, उनकी जो डंडियाँ होंगी, उन पर भी हाइव बनाते हैं। And found in plains और low land of tropics and sub tropics, means ये प्लेन्स रीजन पे and low lands of tropics and sub tropics region में भी पाए जाते हैं।
They yield about one K G honey per comb and इनसे इनका जो एक कॉम्ब होगा, मीन्स जो एक कॉम्ब दैट्स मीन्स जो एक हाइव है, उनसे हमें सिर्फ वन के जी हनी ही प्राप्त होंगे। एंड अ कॉलोनी में comprises four thousand to six thousand individuals. That's mean इनके एक हाइव में सिर्फ फोर थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड इंडिविजुअल हनी बी पाए जाएंगे एंड इसमें एक हाइव से सिर्फ वन के जी हनी बी हमें मिलते हैं। क्योंकि Apis florea से बहुत कम हनी मिलते हैं, इसलिए इनका कल्चर करना बहुत ज़्यादा यूजफुल नहीं होता। Next variety of honey bee that is Apis cerana india, जिसको इंडियन बी भी बोलते हैं। They are medium in size, means ये मीडियम साइज के होंगे। Distributed throughout India, India में ये बहुत ज़्यादा फैले हुए हैं। And build combs preferably in the cavities and yield about ten K G honey per comb. That's mean ये अपना जो कॉम्ब्स है, इनका जो हाइव है, ये कैविटीज़ एरिया में, मीन्स अगर कहीं पर इनको वॉल में कैविटी मिलेंगी या फिर प्लांट्स बड़े-बड़े ट्रीज़ में इनको कैविटी मिलती है, तो ये वहाँ पर जाके अपना हाइव्स का फॉर्मेशन करते हैं। And yield about ten K G honey per comb and इनके एक कॉम्ब से हमें टेन के जी हनी मिलते हैं। They can easily domesticated for culture programme means artificial environment. That's means Apis cerana india को हम आसानी से इसको पालतू बना सकते हैं, मीन्स ये आसानी से इनको हम डोमेस्टिकेट कर सकते हैं, मीन्स इनको हम आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट में अच्छी तरीके से इनको हम कल्चर कर सकते हैं। ये था Apis cerana india के बारे में। Next variety of honey bee that is Apis mellifera and इनको यूरोपियन या फिर इटालियन बी भी बोलते हैं। And it is exotic variety, that's means इनको बाहर से इंपोर्ट किया गया है। जेंटल होते हैं, मीन्स ये बहुत सीधे होते हैं। एंड ईजिली डोमेस्टिकेटेड एंड इनको हम आसानी से इनको डोमेस्टिकेट कर सकते हैं। And fully adopted in artificial hives and इनको हम आर्टिफिशियल हाइव्स में आसानी से इनको हम कल्चर कर सकते हैं। जेनेटिकली इम्प्रूव्ड मीन्स इनको जीन के लेवल पर इम्प्रूव किया गया है। And yield twenty to thirty five K G honey per comb and इनके एक कॉम्ब से twenty to thirty five K G honey इससे मिलते हैं। ये था इसमें different varieties of honey bee found in India. India में ये डिफरेंट वैरायटीज़ के हनी बी पाए जाते हैं। एंड इंडिया में Apis mellifera का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं कल्चर करने के लिए, हनी बी प्राप्त करने के लिए, क्योंकि ये बहुत सीधी टाइप की होती हैं, जेंटल नेचर की होती हैं। एंड इनसे twenty to thirty five K G honey प्राप्त होते हैं पर कॉम से, इसलिए इनका यूज कल्चर करने के लिए बहुत किया जाता है।
Next that is social organisation of honey bee. Means honey bee का क्या सामाजिक संगठन है, हम इनके बारे में स्टडी करेंगे। मीन्स जो हनी बी होते हैं ये इनका भी एक समाज है, ये एक सोशल इंसेक्ट है। The honey bee is polymorphic social insect. Polymorphic means जब कोई स्पीसीज दो से अधिक रूप में पाई जाती हों और उनमें अलग-अलग काम करते हों, मीन्स उसमें डिवीजन ऑफ लेबर हो। दैट्स मीन्स जैसे कि हनी बी में queen bee and worker bee and drone, ये सभी पॉलीमॉर्फिक फॉर्म्स हैं हनी बी के एंड इनका सबका अलग-अलग काम है। मीन्स ये सब में डिवीजन ऑफ लेबर है। And social insect represent great socialism by better division of labour. Means इसमें अलग-अलग सब काम करते हैं, जितने भी इनमें टाइप्स हैं, जैसे कि क्वीन बी का अलग वर्क है, वर्कर बी का अलग वर्क है एंड ड्रोन का अलग वर्क है। And each colony of honey bee comprises, means सभी जो कॉलोनी होती हैं उसमें ये सभी हनी बी के टाइप्स रहते हैं, जैसे कि वर्कर्स। वर्कर्स होते हैं infertile female from fertilised eggs. Means जो वर्कर्स होते हैं ये इनफर्टाइल फीमेल होंगे, मीन्स ये रिप्रोडक्शन नहीं कर पाएंगे। एंड वर्कर्स का फॉर्मेशन हुआ होता है फर्टिलाइज्ड एग से वर्कर्स का फॉर्मेशन होता है। Next that is queen. Means colony में जो फर्टाइल फीमेल होगी, मीन्स जो रिप्रोडक्शन करेगी वो है इसमें क्वीन। एंड क्वीन का भी जो फॉर्मेशन होगा वो फर्टिलाइज्ड एग से ही क्वीन बनती हैं। एंड नेक्स्ट ड्रोन। ड्रोन होते हैं फर्टाइल मेल, मीन्स इनका रिप्रोडक्शन में रोल है एंड इनका फॉर्मेशन होता है, ड्रोन का फॉर्मेशन होगा फ्रॉम अनफर्टिलाइज्ड एग्स, मीन्स जो अनफर्टिलाइज्ड एग से ड्रोन का फॉर्मेशन होता है, जिस प्रोसेस को बोलेंगे पार्थिनोजेनेसिस। एंड अभी हम इनके बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे, क्वीन बी के बारे में, वर्कर बी एंड ड्रोन के बारे में। यह जो इमेज आपको शोन हो रहा है, यह इमेज है various caste of honey bee. Honey bee की जितने भी कास्ट होती हैं यह इनका इमेज है, जैसे कि क्वीन, ड्रोन, वर्कर। एंड इसमें जो क्वीन होती हैं, क्वीन होती हैं फर्टाइल फीमेल एंड इसको अपनी कॉलोनी का क्वीन कहते हैं। एंड ये साइज में सबसे बड़ी होती है, मीन्स ये लार्जर साइज में होती हैं। And next caste that is drone. Drone होते हैं फर्टाइल मेल एंड इनको कॉलोनी को किंग कहा जाता है, मीन्स इनको कॉलोनी का किंग बोलते हैं। एंड ये मीडियम साइज के होते हैं, मीन्स ये वर्कर्स और क्वीन के मीडियम साइज के होते हैं drone. And next caste that is worker. Worker जो कि स्ट्राइल फीमेल होती हैं, ये रिप्रोडक्शन में बिल्कुल भी पार्टिसिपेट नहीं करती हैं। एंड ये इनका साइज बहुत स्मॉल होता है, मीन्स ये साइज में बहुत छोटी होती हैं। एंड इसमें जो ड्रोन है एंड क्वीन है ये पार्टिसिपेट करते हैं रिप्रोडक्शन में, बट वर्कर्स स्ट्राइल होती हैं, ये पार्टिसिपेट नहीं करती हैं रिप्रोडक्शन में। And drone and queen participate करते हैं रिप्रोडक्शन में एंड इनको बोलते हैं रिप्रोडक्टिव कास्ट एंड वर्कर को बोलते हैं नॉन रिप्रोडक्टिव कास्ट। ये था image various caste of honey bee का, जैसे कि क्वीन, ड्रोन, वर्कर।
Queen larger in size, drone medium in size and worker smallest in size. ये था various caste of honey bee. Queen bee जिसको बोलेंगे फर्टाइल फीमेल ऑफ कॉलोनी, या कॉलोनी की फर्टाइल फीमेल होगी, मीन्स यही वर्क करेगी रिप्रोडक्शन का। एंड डिप्लॉयड होती हैं and nourishing and nest by workers, that's means इनको जो खाना खिलाने का काम है एंड इनका क्वीन बी का केयर करने का काम है, मीन्स इनकी देखभाल करने का काम है वर्कर्स बी का। And larger in size means queen bee बहुत ज़्यादा साइज में बड़ी होंगी। And reproductive organs well developed, and इनका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है वो अच्छी तरीके से डेवलप्ड होगा। And fully engaged in egg laying, and इनका सिर्फ एक ही काम है उसमें कॉलोनी में सिर्फ अंडा देने का, मीन्स एग देने का। Maintain colony by secretion of pheromone, that's mean जो कॉलोनी है कॉलोनी को स्टेबल करने के लिए, मीन्स उसको अच्छी तरीके से कॉलोनी को रहने के लिए जिसमें क्वीन भी होगी वो फिरोमोन को सिक्रेट करती है, जिसमें, जिसके कारण इसमें जो वर्कर्स भी हैं वो इनफर्टाइल रहती हैं, मीन्स वो फर्टाइल में चेंज नहीं होती हैं, वो इनफर्टाइल रहेंगी एंड उनका जो वर्क करने का काम है वो वर्क करेंगी। एंड जो ड्रोन्स होंगे उनको भी ये स्टेबल करने का काम करती हैं क्वीन बी, क्योंकि इनसे फिरोमोन रिलीज होती हैं। क्वीन मैंडिबुलर फिरोमोन और क्यू एम पी और nine oxo dec two enoic acid, ये इनका जो इम्पोर्टेंट फिरोमोन है ये इसका नेम है nine oxo dec two enoic acid. And feed on royal jelly, and जो क्वीन बी होगी ये रॉयल जेली पर ही फीड करती है। एंड रॉयल जेली होता क्या है, mixture of digested honey and pollen, means जो डाइजेस्टेड हनी है, मीन्स हनी एंड पॉलन का जो डाइजेस्टेड मिक्सचर होगा उसी को बोलते हैं रॉयल जेली, और जिनको वो खाती है queen bee. And life span about two years, and इनका जो मतलब पूरा लाइफ है वो टू ईयर्स तक रहता है। And lay about fifteen lakh in her life, means अपने पूरे लाइफ में ये फिफ्टी लैक्स एग्स देंगी। And lives in royal chamber, means जो ये रहेंगी हाइव्स में जो रॉयल चैम्बर होगा, मीन्स जो मधुमक्खी का छत्ता है उसमें क्वीन बी के लिए एक रॉयल चैम्बर होता है, वहाँ पर ये रहती हैं। And so super seducer means, super seducer means ये वहाँ पर अपना प्रभाव डालती है, मीन्स जिसके कारण यहाँ पर सब इनकी मतलब इसको फॉलो करते हैं, मीन्स जो वर्कर भी होंगे इसको फॉलो करेंगे एंड जो ड्रोन्स होंगे इनकी बात मानेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये अपना मतलब फिरोमोन्स को रिलीज करती है, जिससे कि सब इनको अपना मतलब क्वीन मानते हैं। And lay fertilized as well as unfertilized eggs. And जो क्वीन बी होगी वो फर्टिलाइज्ड एग्स को बनाएगी एंड अनफर्टिलाइज्ड एग्स को। एंड जो फर्टिलाइज्ड एग्स से उससे क्वीन बी का फॉर्मेशन होगा एंड उससे वर्कर बी का फॉर्मेशन होगा। बट जो इसमें अनफर्टिलाइज्ड एग होगा उससे सिर्फ ड्रोन का फॉर्मेशन होगा। That's means fertile male of colony, means colony का जो फर्टाइल मेल होगा जिसको बोलते हैं ड्रोन्स। एंड ड्रोन्स का फॉर्मेशन होता है अनफर्टिलाइज्ड एग से एंड प्रोसेस होता है पार्थिनोजेनेसिस। ये था इसमें क्वीन बी। एंड एक कॉलोनी में मीन्स एक हाइव में मीन्स जो एक कॉम्ब होगा उसमें सिर्फ एक ही क्वीन बी होगी जो वहाँ पर उसको कॉलोनी को स्टेबल करने का हेल्प करती है, काम करती है, जिससे कि फिरोमोन्स रिलीज होते हैं, वो पूरे कॉलोनी को मेंटेन करने का काम करती है। Next bee that is worker bee, जो होती है स्टेराइल फीमेल, मीन्स ये रिप्रोडक्शन में रोल नहीं करती हैं। एंड ये स्टेराइल फीमेल होती है, मीन्स ये डिफरेंट टाइप के वर्क करती हैं यहाँ पर। एंड इनका फॉर्मेशन हुआ रहता है वर्कर बी का फ्रॉम फर्टिलाइज्ड एग से, मीन्स ये डिप्लॉयड होंगी। दीज आर डिप्लॉयड मीन्स इसमें टू बने होंगे। And smallest of all other caste, all other caste means queen bee से एंड ड्रोन से ये सबसे छोटी होंगी, मीन्स इनका जो साइज होगा स्मॉल होगा। Body modified for collection of pollen and nectar, means जो वर्कर भी होंगे इनकी बॉडी इस तरीके से बनाई जाएगी, मीन्स बनी रहती है जैसे कि ये कलेक्ट कर पाएँ पॉलन को, नेक्टर को, जिससे कि ये हनी का फॉर्मेशन होने में हेल्प कर पाएँ। And perform manifold activities within hives, and ये हाइव्स में बहुत सारे वर्क करती हैं, बहुत सारे इनकी एक्टिविटी होती हैं, बहुत इनका रोल होता है हाइव्स में, जैसे कि इनका इंडोर ड्यूटीज़ मीन्स हाइव में रहकर भी कुछ काम होती हैं। And outside hives means outside duties, means कुछ ऐसी वर्कर भी होंगी जिनका इंडोर काम होगा, मीन्स वो हाइव्स में रहकर काम करेंगी। एंड कुछ ऐसी वर्कर भी होंगी जिनका आउटसाइड ड्यूटीज़ होगा, मीन्स वो हाइव्स के बाहर रहकर काम करती हैं। जैसे कि वर्कर बी में ये है फर्स्ट इंडोर ड्यूटीज़, तो इसमें हम देखते हैं क्या क्या इनका इंडोर ड्यूटीज़ है। The common indoor duties are nourishing of nurseries, जिसको बोलेंगे नर्स, मीन्स यहाँ पर जो इंडोर ड्यूटीज़ में नर्सिंग मीन्स केयर करना, किसका केयर करना, जैसे कि जो इसमें जो क्वीन बी है उनकी केयर करना, एंड जो एग्स हैं क्वीन बी के जो एग्स हैं लार्वा फॉर्मेशन हो रहा है उनको भी नर्स करना, उनकी भी केयर करना। एंड हाइव बिल्डिंग जिसको बोलेंगे बिल्डर्स, मीन्स जो हाइव्स का फॉर्मेशन करेंगे ऐसे वर्कर भी जो हाइव्स का फॉर्मेशन करेंगे उनको बोलेंगे बिल्डर्स। एंड ऐसी हनी बी, ऐसी हनी बी मीन्स ऐसी वर्कर भी जो नर्सिंग का काम करती हैं उनको बोलते हैं नर्स। एंड हाइव रिपेयर जिसको बोलेंगे रिपेयरर्स, मीन्स अगर हाइव्स में कहीं पर कुछ मतलब उसको रिपेयर करने का रिक्वायरमेंट है तो जो रिपेयर करेंगे उनको बोलेंगे रिपेयरर्स, ये भी इंडोर ड्यूटीज़ है। एंड क्लीनिंग, एंड हाइव्स में सफाई करने का काम, क्लीनिंग करने का काम क्लीनर्स होते हैं, cleaners worker bee. And fanning means comb में जो फैनिंग करते हैं, मीन्स हनी को जो फ़ैन करेंगे उनको बोलेंगे fanners. And storage of nectar, pollen and honey जिसको बोलेंगे स्टोर कीपर्स। मीन्स ऐसे वर्कर भी जो स्टोरेज का काम करती हैं नेक्टर का, पॉलन का, हनी का, उसको बोलते हैं store keepers. And offence and defence जिसको बोलेंगे guard bee etcetera. Means colony में ऑफेंस करने का काम या फिर डिफेंस करने का काम, मीन्स कॉलोनी को बचाने का काम या फिर फाइट करने का काम ये करते हैं वर्कर्स भी, जिसको बोलेंगे गार्ड बी। एंड ये थे indoor duties of honey bee जिस वर्कर बी के। And next outdoor duties, that is the outdoor duties include foraging of food and water, जिसको बोलते हैं फॉरेजर। मीन्स ऐसे वर्कर भी जो बाहर काम करते हैं कॉम से, उनको बोल, बोलेंगे आउटडोर ड्यूटीज़। एंड इसमें जो आउटडोर ड्यूटीज़ में जो फूड या फिर वाटर को सर्च करते हैं, मीन्स उनको फॉरेज करेंगे, उन वर्कर्स भी को बोलेंगे forager. And collection of food and water, and जो फूड एंड वाटर को कलेक्ट करते हैं वहाँ से ला ला कर, उसको बोलेंगे collector bee etcetera. Life span about six weeks, means जो इनका वर्कर बी का जो लाइफ टाइम है सिक्स वीक्स होगा। And about fifteen thousand to eighteen thousand workers per colony, means जो एक सिंगल कॉलोनी है उस कॉलोनी में पंद्रह हज़ार से अस्सी हज़ार वर्कर्स होते हैं जो वर्क करते हैं। And feeds on nectar, and ये जिनका जो भोजन होगा, मीन्स इनका जो खाना होगा वो नेक्टर होगा, नेक्टर पर ये फीड करते हैं। And represents extreme socialism, means ये बहुत ज़्यादा सामाजिकता को शो करते हैं, मीन्स ये बहुत ज़्यादा वर्क करते हैं। क्यों वर्क करते हैं? कॉलोनी को मेंटेन करने के लिए। मीन्स ये अपनी पूरी लाइफ, मीन्स जो वर्कर भी होते हैं, जो स्ट्राइल फीमेल हैं हनी बी की, ये अपनी पूरी लाइफ सिर्फ हाइव या फिर हम कह सकते हैं कॉम्ब को मेंटेन रखने के लिए, उसको स्टेबल रखने के लिए बहुत ज़्यादा वर्क करती हैं। मीन्स ये अपने पूरे लाइफ में सिर्फ वर्क करती रहती हैं। एंड ये क्वीन बी को, मीन्स जो कॉलोनी की जो क्वीन है, जो फर्टाइल फीमेल ऑफ कॉलोनी है कि जो क्वीन बी है, उनको ये अपना सब कुछ मानती हैं, मीन्स उन्हीं के इन्फ्लुएंस में वो सब काम करती रहती हैं। एंड मीन्स ये एक्सट्रीम सोशलिज्म को रिप्रेजेंट करती हैं, ये इसका अच्छा एग्जाम्पल है सोशलिज्म का। Next that is drone, fertile male of colony, means colony का या फर्टाइल मेल है, मीन्स ये रिप्रोडक्शन में अपना रोल देता है। एंड इसी कॉलोनी का इसको किंग भी बोलते हैं। And these are medium in size, and ये साइज में मीडियम साइज का होगा। एंड हैप्लॉइड मीन्स ये सिंगल एन है। And developed from unfertilised eggs by parthenogenesis, and ये अनफर्टिलाइज्ड एग्स से, मीन्स जो क्वीन बी है जो एग्स रिलीज करती है, जो अनफर्टिलाइज्ड एग हो गए, ये उससे ही ड्रोन का फॉर्मेशन होता है और उस प्रोसेस को बोलते हैं parthenogenesis. And perform only fertilization duty of queen. And ये सिर्फ यहाँ पर फर्टिलाइजेशन में ही अपना रोल देते हैं। And a colony may have hundred to two hundred drones at a time. Means एक समय में जो कॉलोनी है वहाँ पर सिर्फ सौ से दो सौ ड्रोन्स होते हैं उस कॉलोनी पर। And they are short lived and इनका जो लाइफ स्पैन है बहुत कम है। एंड फीड ऑन फूड, ये फूड पर फीड करते हैं जो कि प्रोवाइड करेगा वर्कर्स, वर्कर्स इनको खाना देते हैं। They are stingless also, means इनमें जो डंक नहीं होता है, मीन्स ये स्टिंगलेस होते हैं। The worker bees feed and take care of the drone bees till the virgin queen in their colony is mated. Means जो इसमें इस कॉलोनी में जो वर्कर बीज हैं वो तब तक ही उस ड्रोन को फीड कराएंगी जब तक कि उस कॉलोनी में वर्जिन क्वीन है और वो मैटिंग करेगी, तब तक ही उसको वो वर्कर बी खाना देती है। So their sole duty is to fertilize the virgin queen. तो सिर्फ इसमें जो इसका जो ड्रोन है, ड्रोन का सिर्फ यही एक ही ड्यूटी है, एक ही सोल ड्यूटी है कि वर्जिन क्वीन को फर्टिलाइज करना। After mating with the queen the drone dies. Means जब ये क्वीन से मैटिंग कर लेते हैं तो उसके बाद ये ड्रोन्स मर जाते हैं, क्योंकि जो इनका जेनिटल पार्ट होता है वो निकल जाता है। इस वजह से ये जो ड्रोन्स होते हैं वो मैटिंग के बाद मर जाते हैं। ये इसमें हमने स्टडी किया social organisation of honey bee, means honey bee का क्या इसका सामाजिक संगठन है, मीन्स ये किस तरीके से ये सोशल इंसेक्ट है, हमने इनके बारे में स्टडी किया। Queen bee, worker bee and next that is drone. And इसमें अब हमें नेक्स्ट स्टडी करना है दैट इज़ लाइफ हिस्ट्री और life cycle of honey bee. Means जो हनी बी होते हैं इनका क्या लाइफ हिस्ट्री है या फिर इनका क्या लाइफ साइकिल है, हम इनके बारे में स्टडी करेंगे। And the different important events of life history of honey bee are as follows. Means इसमें हम पहले इसका नोट्स देखने से पहले इसमें हम यह देखेंगे कि इनका लाइफ साइकिल किस तरीके से होता है। यह इमेज है life cycle of honey bee, means यह इमेज हनी बी की लाइफ साइकिल को रिप्रेजेंट कर रही है। एंड इनके लाइफ साइकिल में बहुत सारे डिफरेंट इंपॉर्टेंट इवेंट्स आते हैं, जैसे कि nuptial flight and copulation, first swarming जिसको बोलेंगे, egg laying, eggs, and next that is larva, next pupa and adult. इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स आएंगे इस तरीके से। एंड इसमें हम स्टार्ट करते हैं इनकी लाइफ साइकिल या फिर लाइफ हिस्ट्री में स्टडी करना। First that is nuptial flight and copulation या फिर फर्स्ट सॉर्मिंग। मीन्स जो एक कॉम्ब है या फिर हाइव है, मीन्स जो हनी बी की कोई एक कॉलोनी है, उस कॉलोनी में जब उसमें जो ओल्ड क्वीन है, मीन्स जो ओल्ड क्वीन है, मीन्स जो उस कॉलोनी की जो क्वीन थी, बट वो किसी रीजन से या फिर उस कॉलोनी में उसका डेथ हो गया, मर गई, या फिर उससे फिरोमोन्स रिलीज़ नहीं हो रहे हैं जो कॉलोनी को स्टेबल कर पाए, या फिर उसके पास अब इतनी पोटेंशियल या फिर उसके पास अब इतनी क्षमता नहीं है कि वो एक को ले कर पाए, मीन्स अंडे को दे पाए। इसलिए उस कॉलोनी में जो वर्कर्स होते हैं तब उस टाइम यह डिसाइड करते हैं कि हम अब इसमें क्वीन बी का फॉर्मेशन करेंगे। मीन्स अब उस कॉलोनी में जो ओल्ड क्वीन थी अब वो यहाँ पर मीन्स अब वो अपना फिरोमोन्स रिलीज़ नहीं कर पा रही है एंड अब वो अंडे नहीं दे पाएगी एंड किसी रीजन से उम्र और गई, तो अब उस कॉलोनी को स्टेबल रखना है तो हमें इस, इस कॉलोनी में नई क्वीन को रखना है। मीन्स उसको हम यहाँ पर कॉलोनी को मेंटेन करने के लिए इसमें हम न्यू क्वीन बी को फॉर्मेशन करेंगे। यहाँ पर इस कॉलोनी में न्यू यंग क्वीन बी को फॉर्मेशन करने के लिए यहाँ पर दो तरीके होते हैं इनके पास। फर्स्ट यह तरीका होता है कि जो ओल्ड क्वीन बी है उससे जो एक फर्टिलाइज्ड एग प्रोड्यूस हुआ है, लेकर ये अंडा दी है, तो उस अंडे से जो लार्वा का फॉर्मेशन हुआ है उस लार्वा को अगर हम रॉयल जेली खिलाते हैं तो वो क्वीन बी में फॉर्म हो जाएगी। यह एक तरीका है जिससे कि क्वीन बी का फॉर्मेशन होगा। अगर हम लार्वा को खिलाते हैं रॉयल जेली तो उससे न्यू यंग क्वीन बी का फॉर्मेशन होगा। एंड इसी के साथ दूसरा यह तरीका है कि अगर हम किसी Worker bee को, मीन्स जो Worker bee है जो भी तो इनफर्टाइल है, बट अगर इसको हम रॉयल जेली फीड कराते हैं, अगर इसको हम रॉयल जेली खिलाते हैं तो यह भी कन्वर्ट हो सकती है फर्टाइल फीमेल में, मीन्स या न्यू यंग क्वीन में कन्वर्ट हो सकती है। इसको हम ऐसा कर सकते हैं। तो इसमें दो तरीके हैं जिसकी हेल्प से यहाँ पर इमरजेंसी कंडीशन में, मीन्स इमरजेंसी कंडीशन मीन्स जो ओल्ड क्वीन बी है वो मीन्स वो पूरी तरीके से कैपेबल नहीं है कि उस कॉलोनी को मेंटेन कर पाए, तो यहाँ पर इस तरीके से न्यू यंग क्वीन बी का फॉर्मेशन करते हैं। दो तरीके हैं। एंड जब इसमें न्यू यंग क्वीन बी का फॉर्मेशन हो जाता है तो इसमें न्यू यंग क्वीन बी क्या करती है कि उस इमरजेंसी कंडीशन में जब वो पूरी तरीके से क्वीन बन गई है, मीन्स अभी वो वर्जिन है, मीन्स वो अभी तक मैटिंग नहीं करी है, मीन्स जब यहाँ पर उस क्वीन बी का फॉर्मेशन हो गया तो अभी वो मैटिंग नहीं करी है, मीन्स अभी वो वर्जिन क्वीन है, तो वो क्या करती है कि मैटिंग करने के लिए या क्वीन बी एरियल फ्लाइट करेगी, मीन्स ये जाकर हवा में उड़ेगी एंड जब ये हवा में उड़ेगी तो इससे बहुत सारे फिरोमोन्स रिलीज होंगे। तो इसमें क्या होता है, स्वार्म ऑफ ड्रोन, मीन्स जो फर्टाइल मेल है तो उसमें क्या होता है, ड्रोन के जो बहुत सारे ग्रुप होंगे, बहुत सारे झुंड होंगे जो इस न्यू क्वीन बी को फॉलो करेंगे, मीन्स इनके पीछे पीछे आएंगे। एंड इसमें मैटिंग होगा मिड एयर में, मीन्स मिड एयर में यहाँ पर मैटिंग होगा और जो क्वीन बी है यह रिसीव करेगी स्पर्मेटोफोर ड्रोन से। एंड इसमें जो स्पर्मेटोफोर्स है जिसमें स्पर्म है, ये स्पर्मेटोफोर्स को जो क्वीन होगी वो अपनी बॉडी में स्पर्मेटिका में, मीन्स जो क्वीन बी है वो अपनी बॉडी में स्पर्मेटिका में स्पर्मेटोफोर्स को स्टोर कर लेगी, जो कि या स्पर्मेटोफोर्स को वो अपनी पूरी लाइफ में यूज करेगी एक को फर्टिलाइज करने के लिए। एंड इसमें जो क्या होता है कि जो ड्रोन्स हैं इनका जेनाइटल पार्ट यहाँ पर रिलीज होता है मैटिंग करने के टाइम, यहाँ पर इसका जेनाइटल पार्ट रिमूव्ड हो जाता है, इस वजह से यहाँ पर जो ड्रोन होंगे वो मर जाएँगे। एंड यहाँ पर मैटिंग के बाद या फिर हम कह सकते हैं कॉपुलेशन के बाद ये ग्राउंड पर मीन्स ये ज़मीन पर गिर जाएँगे। एंड इसमें जो कुछ समय बाद जो क्वीन है, क्वीन रिटर्न हो जाएगी, हाइव पर चली जाएगी, मीन्स जो मैटिंग करने के बाद ये लोग वहाँ पर ग्राउंड पर गिर जाएँगे एंड जो क्वीन होगी ये रिटर्न हो जाएगी हाइव पर, मीन्स अपने कॉम पर। एंड इस प्रोसेस को या फिर हम कह सकते हैं इस फिनोमिनन को, मीन्स इस प्रोसेस को या फिर इस फिनोमिनन को हम बोलेंगे न्यूट्रल फ्लाइट या फिर मैरिज फ्लाइट या फिर फर्स्ट स्वार्मिंग या फिर कॉपरेशन, ये इसका प्रोसेस है। एंड हनी बी में जनरली यह नोटिस किया गया है कि जिसमें हनी बी में जो फीमेल है वो सिर्फ एक बार मेट्स करती है न्यूट्रल फ्लाइट के दौरान, बट ऐसा भी यूएसए में नोटिस किया गया है कि यहाँ पर मल्टीपल सक्सेसिव मेटिंग होती है, मीन्स कई बार वो जो हनी बी फीमेल है, जो क्वीन है, वो कई बार फ्लाइट करते समय बहुत टाइम मेटिंग करती है। एंड जब क्वीन हनी बी अपने हाइव या फिर कॉम पर लौट जाती है तो थ्री टू फोर डेज के बाद ये वहाँ पर एग ले करेगी, मीन्स अंडा देगी। एंड इसमें जो क्वीन बी है ये फिफ्टीन हंड्रेड एग्स पर डे देगी। Next event that is eggs. And इनका जो हनी बी का जो एग होगा वो पहली बात तो ये फर्टिलाइज्ड एंड अनफर्टिलाइज्ड एग दोनों होंगे एंड इनका एग बहुत स्मॉल होगा एंड ये पिंकिश कलर में होंगे, मीन्स पिंक कलर में होंगे एंड इलोंगेटेड, इलोंगेटेड मीन्स इसमें जो एग होगा वो लंबा और पतला होगा एंड सिलेंड्रिकल एंड ये बेलनाकार शेप में होंगे। यहाँ पर जैसे कि इमेज में शोन हो रहा है कि ये जो फर्टिलाइज्ड एग से, फर्टिलाइज्ड एग से टू टाइप्स के यहाँ पर लार्वा का फॉर्मेशन होगा, मीन्स टू टाइप्स के कास्ट का फॉर्मेशन होगा। जैसे कि जो लार्वा है, लार्वा तो ये फ्रॉम फर्टिलाइज्ड एग का है लार्वा, तो इसमें जो लार्वा डिप्लॉयड है ये अगर इसको हम नॉर्मल डाइट प्रोवाइड कराते हैं तो ये वर्कर्स में कन्वर्ट हो जाएँगे। वर्कर्स भी इसमें कैसे हैं, डिप्लॉयड हैं। बट इसमें अगर ये फर्टिलाइज्ड एग का दूसरा कास्ट है, अगर इसको हम रॉयल जेली पर फिट कराएँगे तो ये डायरेक्टली क्वीन में, क्वीन बी में कन्वर्ट हो जाएँगी। एंड यहाँ पर जो अनफर्टिलाइज्ड एग है, जो अनफर्टिलाइज्ड एग है, इससे जो लार्वा का फॉर्मेशन होगा, मीन्स ये डिप्लॉयड है, मीन्स इनमें फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है, तो इसमें पार्थेनोजेनेसिस होगी इस लार्वा में, इस प्यूपा में।
तो ये कन्वर्ट हो जाएंगे ड्रोन में, मीन्स किंग ऑफ कॉलोनी जिसको बोलते हैं ड्रोन। इसमें पार्थेनोजेनेसिस प्रोसेस होगा जिससे ये ड्रोन में कन्वर्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट डैट इज़ लार्वा। इसमें क्या होता है कि जो ये एग्स हैं, एग से इसमें लार्वा का फॉर्मेशन थ्री डेज़ के बाद, मीन्स तीन दिन के बाद एग हैच होंगे, अंडा फूटेगा एंड इसके बाद इससे लार्वा का फॉर्मेशन होगा। एंड जो इसमें लार्वा होते हैं, लार्वा को स्टार्टिंग में, मीन्स जितने भी लार्वा हैं सभी लार्वा को स्टार्टिंग में कुछ समय तक सभी को रॉयल जेली फीड कराते हैं। बट इसमें कुछ समय बाद क्या होता है कि जो इसमें जो क्वीन है, सिर्फ क्वीन को ही रॉयल जेली फीड कराते हैं एंड जो इसमें वर्कर्स हैं और जो ड्रोन्स हैं उनको सिर्फ हनी एंड पॉलन को ही फीड कराते हैं। एंड इसमें जो लार्वा होंगे वो एक हाइप का एक चैम्बर होगा, उसमें ये सील्ड रहते हैं। एंड जब लार्वा में मॉल्टिंग हो जाएगी तो ये लार्वा कन्वर्ट हो जाएंगे प्यूपा में, प्यूपा सिंगुलर फॉर्म में एंड प्यूपी प्लूरल फॉर्म में। Next event that is pupa. And इसमें जो प्यूपा होगा हनी बी का वो क्लोज्ड होता है, मीन्स बंद होगा कुकून में, मीन्स जो जो हाइप का चैम्बर है, हाइप के चैम्बर में जो प्यूपा है, प्यूपा पर कवरिंग होगी कुकून की। एंड जब ये इसमें प्यूपा में मेटामॉर्फिस होगा तो ये ट्रांसफ़र हो जाते हैं, मीन्स ट्रांसफॉर्म होंगे एडल्ट में। एंड जब एडल्ट निकलता है तो जो हाइप चैम्बर है या फिर जो सेल, हाइप चैम्बर को सेल भी बोलेंगे जिसमें वो प्यूपा प्रेजेंट है, तो उसमें उस सेल कैप को, मीन्स जो हाइप चैम्बर में जो सेल है, जो सेल का सेल कैप है, उसको वो मैंडिबल्स की हेल्प से कट करेंगे जब वो एडल्ट में आ गए हैं। एंड इसमें जो प्यूपा का जो टाइम पीरियड है मेटामॉर्फोसिस होने में एडल्ट में, टाइम पीरियड सभी कास्ट के लिए वैरिड होता है, मीन्स अलग अलग। मीन्स अगर क्वीन बी का उसमें प्यूपा है तो क्वीन बी को मेटामॉर्फोसिस होने में, एडल्ट होने में उसको सिर्फ थर्टीन डेज लगेगा। बट इसमें अगर वर्कर प्यूपा है तो उसको एडल्ट होने में एटीन डेज लगेंगे, जिससे कि वो मेटामॉर्फोसिस होकर वर्कर में इसका ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। बट इसमें जो ड्रोन होते हैं, ड्रोन को, ड्रोन के प्यूपा को ट्रांसफॉर्म होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, ट्वेंटी वन डेज़ लगता है ड्रोन के प्यूपा को ट्रांसफॉर्म होने में एडल्ट में। लार्वा एंड प्यूपा के बाद इसमें नेक्स्ट इवेंट आता है that is adult. Adult means यहाँ पर जब ये कन्वर्ट हो गए वर्कर्स में, क्वीन बी में, ड्रोन में, मीन्स जो एडल्ट होंगे ये बहुत एक्टिव होंगे, फ्लायर होंगे, मीन्स ये फ्लाई करेंगे। एंड इनके कास्ट में भी डिफ्रेंसिएशन होगा, जैसे कि जो एडल्ट में क्वीन होंगी, जो फर्टाइल फीमेल होंगी, and next that is workers, workers होंगे जो स्ट्राइल फीमेल होंगी जो वर्क करेंगी, एंड जो ड्रोन होंगे वो फर्टाइल मेल होंगे, किंग ऑफ कॉलोनी। एंड इनके कास्ट में जो क्वीन बी है एंड जो ड्रोन होंगे वो सिर्फ रिप्रोडक्टिव कास्ट होंगे, मीन्स ये फर्टाइल होंगे। बट इसमें जो वर्कर्स होंगी ये स्ट्राइल होंगे, जो कॉलोनी को एग्जिस्टेंस में उसको मेंटेन करेंगे। ये था इनकी लाइफ साइकिल। मीन्स इनकी लाइफ साइकिल क्या है कि जिसमें क्वीन भी है कि ड्रोन से न्यूप्चुअल फ्लाइट में मीन्स कॉपुलेशन करेगी, एंड उसके बाद इसमें जो ड्रोन है ये डाई हो जाएगा, मर जाएगा। एंड इसके बाद जो क्वीन बी होगी वो फर्टिलाइज्ड एंड अनफर्टिलाइज्ड एग को दोनों को रिलीज करेगी। एंड इसके बाद इसमें लार्वा का फॉर्मेशन होगा। एंड यहाँ पर फर्टिलाइज्ड एग से दो टाइप का लार्वा का फॉर्मेशन होगा, जो कि ये डिप्लॉयड होंगे। एक लार्वा जो नॉर्मल डाइट पर फीड करेंगे वो वर्कर्स में कन्वर्ट होंगे, बट जो लार्वा रॉयल जेली पर फीड करेंगी वो क्वीन बी में ट्रांसफ़र होंगी, उसमें कन्वर्ट होंगी। बट इसमें जो क्वीन बी अनफर्टिलाइज्ड एग को ले करती है, प्रोड्यूस करती है, अनफर्टिलाइज्ड का जो एग होगा ये हैप्लॉइड होंगे, मीन्स ये लार्वा हैप्लॉइड होंगे। तो हैप्लॉइड होंगे, इसमें जो है डेवलप पार्थिनोजेनेसिस होगा, मीन्स इसमें पार्थिनोजेनेसिस से इनका डेवलपमेंट होगा, ये कन्वर्ट होंगे, हो जाएंगे ड्रोन में, जो कि ये हैप्लॉइड रहेगा। इस तरीके से इनका ये लाइफ इवेंट्स है, मीन्स लाइफ साइकिल है एंड इनका ये लाइफ हिस्ट्री है। एंड अभी हम इसका नोट्स डिस्कस करेंगे, मीन्स इसको हम किस तरीके से नोट करेंगे। Heading that is life history और life cycle of honey bee and the different important events of life history of honey bee are as follows. इसमें जो डिफरेंट लाइफ हिस्ट्री होते हैं इस तरीके से फॉलोइंग है। फर्स्ट है that is nuptial flight and copulation. जैसे कि मैंने लाइफ साइकिल में बताया था कि जब यहाँ पर क्वीन बी का नीड होता है, means new young queen bee का नीड होता है, तो इनका किस तरीके से फॉर्मेशन होता है, मीन्स तब वो वर्जिन क्वीन रहती हैं, तब ये एरियल फ्लाइट करेंगी, न्यूप्चियल फ्लाइट, जहाँ पर वो मेट करेंगी। About a week after emergence the virgin queen makes her first aerial flight followed by a swarm of drone. Means जब यहाँ पर इमरजेंसी कंडीशन क्रिएट होती है तब ये virgin queen aerial flight first aerial flight में जाती है एंड यहाँ पर तब इसको बहुत सारे drones means group of drones यहाँ पर इनको फॉलो करेंगे इस वर्जिन क्वीन को। And mating occurs in the mid air and mid air में मैटिंग्स होगी। Queen receives spermatophores from the drone, means जिसमें क्वीन होगी वो रिसीव करेगी स्पर्मेटोफोर्स ड्रोन से एंड इसके बाद जिसमें जो स्पर्मेटोफोर्स है वो क्वीन अपने स्पर्मेटिका में स्टोर करेगी and stored in the spermatheca and use throughout life for fertilizing egg. And इस स्पर्मेटोफोर्स को वो पूरे लाइफ एग को फर्टिलाइज करने में यूज करती है। The genital part of drone are forced out with pressure at the time of mating, therefore it is died. Means mating करने के टाइम जो इनका जो ड्रोन है, ड्रोन का जो जेनाइटल पार्ट है वो फोर्स्ड आउट हो जाता है, बाहर आ जाता है प्रेशर के कारण। इस वजह से ये जो ड्रोन होते हैं डाइड हो जाते हैं, मर जाते हैं। The paired mate after successful copulation fall on the ground and finally queen return to the hive. Means copulation के बाद जो पेयर्ड मेट है ये ग्राउंड पर गिर जाएंगे एंड इसके बाद जो क्वीन होगी वो हाइव पर रिटर्न कर जाएगी, बट इसमें जो ड्रोन है वो मर जाएगा। This phenomenon is popularly termed as nuptial flight और मैरिज फ्लाइट और फर्स्ट स्टॉर्मिंग। मीन्स ये जो फिनोमिना है इसको हम न्यूप्चियल फ्लाइट बोलेंगे या फिर मैरिज फ्लाइट या फिर फर्स्ट स्टॉर्मिंग।
एंड इसमें कुछ और पॉइंट हैं। Generally honey bee mates only once during nuptial flight. Means जो कॉमन तौर पर यह देखा गया है कि जो हनी बी फीमेल होती है, जो क्वीन बी है, ये सिर्फ एक ही बार एरियल फ्लाइट में मीन्स न्यूप्चियल फ्लाइट में सिर्फ एक ही बार मेट करती है। But latest finding in USA suggest multiple successive mating during the flight before egg laying. Means USA में ऐसा रिसर्च किया गया है कि जो क्वीन बी होती है एग ले करने से पहले मीन्स अंडा देने से पहले ये कई बार मीन्स कई बार ये मैटिंग करेगी जब तक इसको ऐसा नहीं लगेगा कि इसका स्पर्मेटिका पूरे तरीके से स्पर्मेटोफोर से स्टोर हो गया है, जब तक इसको ऐसा फील नहीं होता तब तक ये सक्सेसिव मैटिंग करती रहती है। ये यूएसए में रिसर्च किया गया था। एंड ये था न्यूप्चियल फ्लाइट एंड कॉपुलेशन के बारे में। Next event in life cycle of honey bee that is egg laying. After 3 to 4 days of copulation, fertilized queen start egg laying in the cells of hive at the rate about 1500 eggs per day. That's mean जिसमें जो क्वीन बी है जब ये कॉपुलेशन के बाद ये हाइव पर लौट जाती है तो 3 से 4 दिन बाद जो क्वीन बी होगी वो स्टार्ट कर देती है एग ले करना मीन्स अंडा देना। एंड इसमें जो एग ले की जो इसकी फ्रिक्वेंसी है 1500 एग्स ये प्रतिदिन मीन्स पर डे देगी। एंड जब तक ये मर नहीं जाती तब तक ये एग को देती रहती है। एंड इसमें जो एग्स होते हैं ये दोनों ही फर्टिलाइज्ड एग होंगे एंड नॉन फर्टिलाइज्ड टाइप के एग होंगे। इसमें जो फर्टिलाइज्ड एग्स होते हैं उससे वर्कर्स का और क्वीन बी का फॉर्मेशन होता है। बट इसमें जो अनफर्टिलाइज्ड एग होंगे मीन्स जो नॉन फर्टिलाइज्ड एग हैं उससे सिर्फ ड्रोन का फॉर्मेशन होता है from parthenogenesis. Next event that is eggs. Eggs of honey bee are small, pinkish, elongated and cylindrical. Means honey bee का जो एग्स होगा वो स्मॉल होगा, छोटा होगा, पिंकिश पिंक कलर में होंगे एंड इलोंगेटेड मीन्स लंबा और पतला होगा एंड सिलेंड्रिकल बेलनाकार शेप में होगा। ये था इनका एग्स के बारे में। Next event that is larva. The eggs hatched out into larva after about 3 days. Means जो इसमें जो एग होगा वो हैच्ड होगा मीन्स अंडा फूटेगा 3 दिन बाद, उससे लार्वा का फॉर्मेशन होता है। And served royal jelly by workers as food for sometimes. Means कुछ समय तक जितने भी लार्वा होते हैं इन सभी को रॉयल जेली वर्कर्स द्वारा फीड कराया जाता है। दैट्स मीन जितने भी यहाँ पर लार्वा का फॉर्मेशन होगा सभी लार्वा को कुछ समय तक यहाँ पर सभी को रॉयल जेली फीड कराया जाता है जितने भी लार्वा का फॉर्मेशन होता है। But later on larvae of drone and workers are served only honey and pollen. But यहाँ पर कुछ समय बाद जो लार्वा हैं ड्रोन के एंड वर्कर्स के इनको फीड करा जाता है honey and pollen. And larvae of queen Is continually served royal jelly. But इसमें जो लार्वी ऑफ क्वीन के जो लार्वा हैं इनको सिर्फ रॉयल जेली फीड कराते हैं। These larvae are sealed in the chambers of hive and undergoes moulting and finally transform into pupae. Means इसमें जो लार्वी हैं ये चैम्बर्स ऑफ हाइव, हाइव का जो चैम्बर है उसमें ये सील्ड होते हैं, बंद होते हैं एंड उसमें ये मॉल्टिंग करके ट्रांसफॉर्म होते हैं प्यूपी में। Next event that is pupa. Pupa pupae का सिंगुलर फॉर्म है। Pupa of honey bee remain closed in cocoon within hive chamber and undergoes metamorphosis to transform into adult. Means इसमें जो Honey bee के जो प्यूपा हैं ये क्लोज्ड होते हैं, बंद होते हैं कुकून में एंड जो कुकून है, जो मीन्स जो Honey bee है जो क्लोज्ड है कुकून में, ये रहेंगे हाइव चैम्बर में एंड वहाँ पर ये मेटामॉर्फोसिस करते हैं जिससे कि ये एडल्ट में ये ट्रांसफॉर्म हो सके। The adult emerge out from the hive chamber और cell by cutting cell cap with the help of mandibles. That's mean इसमें जो प्यूपा है जो एडल्ट में फॉर्मेशन कर रहा है, इसमें जो एडल्ट जब बन जाएँगे, ट्रांसफॉर्म हो जाएँगे प्यूपा से एडल्ट में, तो यहाँ पर जो हाइव चैम्बर या फिर सेल में सील्ड हैं, तो यहाँ पर जो उसका सेल का जो सेल कैप है उसको ये कट करते हैं with the help of mandibles. Mandibles की हेल्प से यहाँ पर ये सेल कैप को कट करेंगे एंड इसके बाद वहाँ से वो बाहर आते हैं। The time period of pupa varies for each caste. Means इसमें जो प्यूपा है, प्यूपा से एडल्ट में कन्वर्ट होने में, ट्रांसफॉर्म होने में सभी कास्ट के लिए अलग-अलग टाइम पीरियड है। जैसे कि क्वीन के लिए थर्टीन डेज़ का टाइम है, that is thirteen days for queen and eighteen days for worker. Worker के लिए एटीन डेज़ लगते हैं प्यूपा से एडल्ट में कन्वर्ट होने में and twenty one days for drone. And जो ड्रोन होते हैं मीन्स प्यूपा होंगे, प्यूपा को ड्रोन में कन्वर्ट होने के लिए ट्वेंटी वन डेज़ लगते हैं ट्रांसफॉर्म होने में। ये था इसमें प्यूपा के बारे में। Next and last event of life cycle that is adult. The honey bee adults are active flyer, means ये बहुत फ्लाई करेंगे एंड डिफ्रेंशिएटेड एज क्वीन। जो क्वीन होंगी उसमें इनका डिफ्रेंशिएशन होगा जो कि फर्टाइल फीमेल होंगी एंड जो वर्कर्स होंगे ये स्ट्राइल फीमेल होंगे एंड जो ड्रोन होंगी ये फर्टाइल मेल होंगे। Out of these queen and drone are reproductive caste and जिसमें कि जो क्वीन है एंड ड्रोन है ये सभी रिप्रोडक्टिव कास्ट है, मीन्स ये फर्टाइल है, यही रिप्रोडक्शन में रोल करेंगे। And workers maintain existence of colony and जो वर्कर्स होते हैं ये स्ट्राइल होते हैं, स्ट्राइल कास्ट होता है इनका एंड जो ये कॉलोनी को एग्जिस्ट करने में, उसको मेंटेन करने में, उसको स्टेबल करने में ये हेल्प करते हैं। Next topic that is some special social behaviour of honey bee. Means honey bee का क्या कुछ स्पेशल सोशल बिहेवियर है।
दैट इज़ स्वार्मिंग, जिसको बोलेंगे यहाँ पर second swarming. The leaving of colony by the queen along with workers and drones due to over population. That's mean यहाँ पर अगर यहाँ पर कोई कॉलोनी है हनी बी का, लेकिन हनी बी के कॉलोनी से अगर क्वीन वर्कर्स के साथ और ड्रोन के साथ वहाँ से फ्लाई करके कहीं और पर जाकर रहने लगती है due to over population, means अगर वहाँ पर बहुत सारी पॉपुलेशन हो गई इस कारण से, या फिर फूड स्कार्सिटी मीन्स वहाँ पर अच्छी तरीके से वहाँ पर फूड नहीं है इस रीजन से, या फिर अनसुटेबल साइट मीन्स वो साइट्स अच्छी नहीं है, मीन्स वो प्लेस अच्छी नहीं है, मीन्स वहाँ पर उनको डिस्टर्बेंस बहुत हाई हो रहा है, मीन्स उनको बहुत डिस्टर्ब हो रहा है, उनको ह्यूमन या फिर किसी भी एटमॉस्फेरिक इवेंट के कारण उनको वहाँ पर बहुत डिस्टर्बेंस फील हो रहा है, या फिर ओवर पॉपुलेशन या फिर फूड स्कार्सिटी के कारण वहाँ पर जो क्वीन है वर्कर के साथ और ड्रोन के साथ वहाँ से उस कॉलोनी को लीव करके कहीं और पर जाकर रहने लगती है, इसको बोलते हैं second swarming. And usually in the noon are called swarming. Means इसमें जो ये स्वार्मिंग हो रही है, मीन्स स्वार्मिंग मीन्स जो कॉलोनी को लीव कर रही है, जो कॉलोनी को लीव करेगी क्वीन इस अपने वर्कर्स के साथ ड्रोन के साथ, ये अक्सर नोटिस किया गया है नून के टाइम, मीन्स दोपहर के समय में या फिर दिन के समय में, डे के समय में ऐसा नोटिस किया गया है कि इसमें जो क्वीन होती है वर्कर्स के साथ एंड ड्रोन के साथ लीव कर देती है उस कॉलोनी को, कॉलोनी को छोड़कर किसी और प्लेस पर रहने लगती है, जिसको बोलते हैं second swarming. The swarm settle in a selected nesting site and reconstruct new colony. And इसमें जो स्वार्म होगा, मीन्स जो स्वार्म मीन्स जो झुंड है, मीन्स हनी बी का जो झुंड है, ये ऐसी प्लेस पर जाएँगे जहाँ पर वो अपने इस कॉम्ब को, मीन्स अपना जो इनका जो हाइव है उसको वहाँ पर फॉर्मेशन कर पाएँ, उस साइड पर वहाँ पर उनको डिस्टर्बेंस ना हो एंड वहाँ पर वो न्यू कॉलोनी को रिकंस्ट्रक्ट कर पाएँ, ऐसी प्लेस पर ये जाएँगे। न्यू साइड पर जाकर ये रिकंस्ट्रक्ट करते हैं न्यू कॉलोनी को। ये था इसमें सेकेंड स्वार्मिंग के बारे में। एंड यहाँ पर फर्स्ट स्वार्मिंग तब होती है जब क्वीन वहाँ से अपने उस कॉलोनी से बाहर निकलती है फॉर न्यूप्चियल फ्लाइट या फिर मैरिज फ्लाइट, जहाँ पर क्वीन को फॉलो किया जाता है ड्रोन्स के द्वारा, means swarm of drones queen को, वर्जिन क्वीन को फॉलो करते हैं फॉर मैटिंग फॉर कॉपुलेशन, जिसको बोलते हैं न्यूप्चियल फ्लाइट या फिर मैरिज फ्लाइट या फिर फर्स्ट स्वार्मिंग। बट अगर यहाँ पर क्वीन बी मीन्स इसमें जो क्वीन बी है उसके साथ वर्कर्स ड्रोन्स सब जा रहे हैं किसी भी इस सभी रीजन के कारण, तो इसको बोलते हैं second swarming. Next that is absconding.
The complete destruction of colony of honey bee due to unfavourable environmental condition are termed as absconding. Sometime it occurs as replacement of site. That's mean इसमें जो हनी बी की जो कॉलोनी है वो पूरी तरीके से कम्प्लीटली डिस्ट्रक्ट हो जाए, मीन्स डैमेज हो जाए पूरी तरीके से, क्योंकि वहाँ पर इन्वायरमेंटल कंडीशन सही नहीं है, मीन्स फेवर में नहीं है, अनफेवरेबल है, तो वहाँ पर कॉलोनी बहुत डिस्ट्रक्ट हो जाती है पूरी तरीके से। That is known as absconding. And जैसे कि अनफेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशन, जैसे कि वहाँ पर बहुत बारिश हो रही हो या फिर वहाँ पर उनको ह्यूमन लोग बहुत डिस्टर्ब कर रहे हों, या फिर some time it occurs as replacement of site. And कभी-कभी ये हनी बी दूसरे साइड पर जाती हैं, मीन्स वहाँ पर रिप्लेस कर रही हैं दूसरे साइड पर, तो इस इस वजह से अपने कॉलोनी को डिस्ट्रक्ट कर देती हैं, इसको बोलते हैं absconding. Next that is supersedure, जिसको बोलते हैं emergency queen. The replacement of queen without division of colony as reported in honey bee are known as supersedure. Means अगर किसी कॉलोनी में डिवीजन नहीं हो रहा है, मीन्स अगर किसी कॉलोनी का डिवीजन नहीं हो रहा है, फिर भी उस ओल्ड क्वीन को न्यू क्वीन से रिप्लेस करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं supersedure. The queen who is unable to lay as many eggs as required और death of queen will need to superseded by supersedure queen. Means यहाँ पर यह है कि अगर उस कॉलोनी में जो ओल्ड क्वीन है, अगर वह ओल्ड क्वीन यहाँ पर बहुत ज़्यादा अंडे नहीं दे पा रही है, मीन्स वो अनेबल है कि वो बहुत ज़्यादा एग को ले कर पाए, या फिर उस कॉलोनी में जो ओल्ड क्वीन है उसका डेथ हो गया, तो यहाँ पर इस कॉलोनी में यह नीड है कि जो ओल्ड क्वीन है जो मर गई या फिर अभी ज़िंदा है बट वो बहुत ज़्यादा अंडे नहीं, नहीं दे पा रही है, तो उस ओल्ड क्वीन को यहाँ पर न्यू क्वीन से रिप्लेस करना होगा, मीन्स उसको सुपरसीडेड करना पड़ेगा बाई सुपरसीडर क्वीन, मीन्स नई क्वीन से, तो इसको बोलते हैं supersedure. The workers are responsible for producing emergency queen. And यहाँ पर इस कॉलोनी में जो वर्कर्स होंगे वो रिस्पॉन्सिबल होंगे न्यू इमरजेंसी क्वीन को प्रोड्यूस करने में। जैसे कि यहाँ पर क्या होता है कि the two days old larvae in the worker cell, means worker cell में यहाँ पर क्या करते हैं कि जो दो दिन की ओल्ड लार्वी है उसको यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं एंड यहाँ पर उसके बाद इसको their cells are enlarged and larva are fed on royal jelly to develop into emergency queen. Means यहाँ पर जो कॉम का मीन्स जो हाइव का सेल है उसकी साइज इंक्रीज करते हैं, इनलार्ज करते हैं एंड इस लार्वा को फीड कराएँगे, फेड कराएँगे रॉयल जेली पर, जिससे कि वो इमरजेंसी क्वीन में डेवलप हो जाए। And such young queen which replace old queen is called supersedure. And यहाँ पर जो यंग क्वीन है जो ओल्ड क्वीन को रिप्लेस करेगी, जिसको बोलेंगे सुपरसीड्योर।
ये था इसमें some special social behaviour of honey bee. Next that is products of honey bee. Means हमें Honey bee से क्या मिलता है, मीन्स इसका क्या प्रोडक्ट है Honey bee का, that is honey. The honey is a complex substance made when the nectar, pollen and sweet deposits from the plants and trees are ingested by honey bee and get mixed with the saliva and undergoes certain chemical changes due to enzyme action. Means जो यहाँ पर हनी है ये कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है जो कि बनता है कैसे, इसमें जो Honey bee होती है वो यहाँ पर नेक्टर, पॉलन एंड जो स्वीट होते हैं फ्लावर के उसको डिपॉजिट करती है प्लांट से एंड ट्रीज से, जो कि यहाँ पर जो नेक्टर पॉलन है एंड जो स्वीट होते हैं जो उसको डिपॉजिट कर रही है वह डिपॉजिट करती है इंजेस्ट करके Honey bee एंड उसको फिर वो अपने सलाइवा से मिक्स करेगी एंड उसमें कुछ केमिकल चेंजेस होंगे ड्यू टू एंजाइम एक्शन, जिससे कि हनी का फॉर्मेशन होता है। There is also added some ingredients by honey bee and यहाँ पर Honey bee द्वारा कुछ इंग्रेडिएंट्स भी मिक्स किया जाता है इसमें। This processed substance with reduced water is now called honey. यह जो प्रोसेस्ड है इस सब्सटेंस को फॉर्मेशन करने में एंड यहाँ पर जो वाटर को रिड्यूस्ड किया गया है इस सब्सटेंस में जिसको बोलते हैं हनी, यहाँ पर इसकी बहुत प्रोसेसिंग होती है Honey bee द्वारा and deposited in store cells of hive और supplied as food to the colony members. And इसको यहाँ पर जो कॉलोनी मेंबर्स हैं उसको यहाँ पर फूड के तौर पर यूज करते हैं एंड इसको स्टोर सेल्स में, हाइव के जो स्टोर सेल्स होते हैं जिसमें ये जो बहुत ज़्यादा हनी बन जाते हैं उसको वहाँ पर स्टोर्स करते हैं। The composition and economical importance of honey are as follows. Means honey का क्या कंपोजिशन है एंड इसका क्या इकोनॉमिकल इम्पोर्टेंस है, अभी हम इनके बारे में स्टडी करेंगे। इनका कंपोजिशन है, वाटर इसमें होते हैं 20.89%, जिसको बोलेंगे एपियरी हनी, एंड लेबुलोज इसमें होते हैं 41%, एंड डेक्सट्रोज होते हैं 35%, सुक्रोज 1.9%, dextrin less than 2% and enzymes होते हैं 2% एंड इसमें कुछ ऐस होंगे 0.185 से 1.4%। ये थे इनके composition. And honey bee digested invert sugar sucrose into levulose and dextrose with the help of enzymes in the crop. And यहाँ पर क्रॉप मीन्स फसल नहीं है, क्रॉप मीन्स यहाँ पर है कि Honey bee का ऐसा एलिमेंट्री कैनाल का पोर्शन या फिर रीजन जहाँ पर वो किसी सब्सटेंस को डायलेट करते हैं उसको बोलते हैं क्रॉप। एंड यहाँ पर जो हनी बी है डाइजेस्ट करता है, मीन्स सुक्रोज को यहाँ पर डाइजेस्ट करेगा, कन्वर्ट करेगा लेबुलोज में या फिर डिक्सट्रोज में, यहाँ पर इस सुक्रोज को कन्वर्ट करता है। There is also present maltose and raffinose in the small quantity. And यहाँ पर माल्टोज एंड रेफिनोज भी स्मॉल क्वांटिटी में प्रेजेंट होते हैं। ये सभी कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म है। Next that is economic importance of honey, means honey का क्या आर्थिक महत्व है। The major portion of honey production is used as food और food ingredients in preparation of jelly, jam, sauce, ketchup, confectionery, sweets, candies, toffees, chocolates, bakery products etcetera. Means यहाँ पर जो हनी का प्रोडक्शन हो रहा है उसका मेजर यूज किया जा रहा है फूड के तौर पर, या फिर इनको हनी को फूड इंग्रेडिएंट्स की तरह यूज किया जा रहा है जेली को बनाने में, जैम को, सॉस को, केचप को, स्वीट्स को, कैंडीज़ को, टॉफ़ीज़ को, चॉकलेट्स को या फिर बेकरी प्रोडक्ट्स को यहाँ पर हनी का यूज किया जा रहा है। एक्चुअली यहाँ पर कैलोफिरिक नहीं, यहाँ पर होगा calorific, means C A L O R I F I C. यहाँ पर सी ए के बाद मैंने आर यहाँ पर गलती से लिख दिया, यहाँ पर होगा C A L O R I F I C. Actually calorific value of 200 gram honey is equivalent to 9.15 litre milk और 1.6 के जी बटर और 330 ग्राम मीट। मीन्स यहाँ पर यह है कि अगर हम 200 ग्राम हनी का यूज करते हैं तो या 9.15 लीटर मिल्क के बराबर है, इक्वल है, या फिर 1.6 के जी बटर के इक्वल है, या फिर 330 ग्राम मीट के इक्वल है 200 ग्राम हनी। यहाँ पर इसकी ये कैलोरीफिक वैल्यू है। Next economic importance of honey, that is the honey has medicinal importance as anti microbial paste, antiseptic and sedative material. Means यहाँ पर हनी का यूज मेडिसिनल लेवल पर भी इम्पोर्टेंस है, जैसे कि ये एंटी माइक्रोबियल पेस्ट की तरह हम इनको यूज करते हैं, या फिर antiseptic and sedative. Sedative means अगर कहीं पर घाव हो गया है, मीन्स ये वुंड हीलिंग है, मीन्स ये घाव को हील करता है। It also help in synthesis of haemoglobin, means ये हीमोग्लोबिन के फॉर्मेशन में भी हेल्प करता है। And helpful in prevention of cough, cold and fever. Fever, cough, cold को प्रिवेंट करने में भी हेल्प करता है। The honey is traditionally used in Ayurveda and Unani system and other indigenous systems of medicine. Means जो हनी है इसको आयुर्वेदा एंड यूनानी सिस्टम में इसको बहुत मेडिसिन की तरह यूज करते हैं। Next economic importance of honey, that is the honey is used in making alcoholic drink, ethanol, poultry and fishery feeds etcetera. Means honey का यूज यहाँ पर अल्कोहलिक ड्रिंक को बनाने में यूज करते हैं, इथेनॉल को बनाने में भी हनी का यूज करते हैं, poultry and fishery feeds means इनका भोजन बनाने में भी इनका यूज करते हैं हनी का।
Next, that is in laboratory honey is used for making bacterial culture and growth of plant. Means honey का यूज लैब में बैक्टीरिया को कल्चर करने के लिए भी यहाँ पर हनी का यूज करते हैं, क्योंकि इनसे फूड का सोर्स तो है ही है, साथ साथ में ये एंटी माइक्रोबियल है, इसलिए यहाँ पर इसका यूज करते हैं बैक्टीरियल कल्चर में, कल्चर मीडियम में, एंड प्लांट की ग्रोथ के लिए भी यहाँ पर हनी का यूज करते हैं। Next, economic importance of honey, that is the honey is used as mild bleaching paste and formation of facial shampoo and other cosmetics. Means यहाँ पर हनी का यूज कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट्स में भी यूज करते हैं, जैसे कि यहाँ पर ब्लीचिंग के लिए ब्लीचिंग पेस्ट में हनी का यूज करते हैं, फेशियल्स का फॉर्मेशन करने के लिए हनी का यूज करते हैं, शैम्पू का एंड बॉडी लोशन को बनाने में, एंड बहुत सारे तरीके से हनी का यूज करते हैं कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट्स में। एंड ये थे इसमें economic importance of honey. And यहाँ पर हनी बी से हमें हनी के अलावा भी और भी बहुत सारे इनसे हनी बी से प्रोडक्ट्स मिलते हैं, जैसे कि हनी तो मिलते ही हैं, wax, propolis and pollen and royal jelly, ये सभी प्रोडक्ट्स हैं हनी बी के। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे apiculture, that's mean method of bee keeping, किस तरीके से हम बी कीपिंग करते हैं, हम इनके बारे में डिस्कस करेंगे। एंड अगर आपको मेरी वीडियो यूजफुल लगी हो तो then please like, comment and share this video in your friend circle and subscribe to my channel and thanks for watching this video.